नमस्कार दोस्तों, मैं गीतांजलि आपका हार्दिक स्वागत करती हूं अपने YouTube channel Geetanjali's recipes में। दोस्तों, ब्रेड पकोड़ा एक ऐसा स्ट्रीट फूड है जो सभी उम्र के लोगों को पसंद होता है और अगर बात दिल्ली वाले फेमस ब्रेड पकोड़े की हो तो कहना ही क्या। दिल्ली के इस फेमस और स्वादिष्ट ब्रेड पकोड़े को जहां सर्दियों और बारिश के मौसम में गर्मा गर्म चाय के साथ खाया जाता है, वहीं इसे गर्मियों के मौसम में कच्चे आम और पुदीने की खट्टी और चटपटी चटनी के साथ खाया जाता है और इसी तरह पूरे साल भर इस लाजवाब ब्रेड पकोड़े के स्वाद का आनंद लिया जाता है। तो आइए आज हम भी इस लाजवाब और स्वादिष्ट ब्रेड पकोड़े को बनाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप पहली बार मेरे YouTube channel पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि मेरी अगली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। यहाँ हमने एक बाउल में 250 ग्राम बेसन लिया है। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक और 1/4 चम्मच अजवाइन डालकर चलाते हुए अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें आधा गिलास से थोड़ा सा कम पानी डालकर मिक्स कर लेंगे। अगर आपको बेसन का बैटर गाढ़ा लग रहा है तो आप इसमें थोड़ा थोड़ा करके और पानी ऐड कर सकते हैं, पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि आपके बैटर की थिकनेस मीडियम ही होनी चाहिए। अगर बैटर में गलती से ज़्यादा पानी डल जाए तो आप इसमें थोड़ा थोड़ा करके बेसन डालकर चलाते रहें ताकि बेसन के बैटर की थिकनेस मीडियम हो जाए। अब हम इसमें 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर डालकर मिक्स कर लेंगे। देखिए, हमारे बेसन की कंसिस्टेंसी बिल्कुल सही है। आइए अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ हमने 5 छोटे साइज़ के आलूओं को उबालकर छील लिया है। अब हम इसमें 2 चॉप्ड हरी मिर्च, थोड़ा सा हरा धनिया, 1 चम्मच होममेड गरम मसाला पाउडर, थोड़ी सी हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 चम्मच धनिया पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालकर इसे हाथों की सहायता से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर आप चाहें तो उबले हुए आलूओं को ग्रेट भी कर सकते हैं। ब्रेड पकोड़े के लिए आलू की फिलिंग तैयार है। आइए अब इसे फ्राई कर लेते हैं। अब हम एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल गर्म कर लेंगे। यहाँ हमने लोहे की कढ़ाई ली है, आप अपने अनुसार किसी भी बर्तन का चुनाव कर सकते हैं। अब फ्लेम को लो टू मीडियम करके गर्म तेल में 1/4 चम्मच जीरा, आधा चम्मच साबुत धनिया और 1/4 चम्मच अजवाइन डालकर इसमें आलू की फीलिंग डालकर अच्छी तरह से दबाकर चलाते हुए मिक्स कर लेंगे।
अब हम इसमें आधा चम्मच आमचूर पाउडर डालकर अच्छी तरह से मिला लेंगे। आलू की फिलिंग पूरी तरह से तैयार है। अब हम इसे थोड़ी देर तक ठंडा होने के लिए रख देंगे। आलू की फिलिंग ठंडी हो गई है। अब हम इसे चम्मच या हाथ की सहायता से ब्रेड स्लाइसेस पर अच्छी तरह से एक बराबर लगा लेंगे। इस पर ब्रेड की दूसरी स्लाइस को रखकर इसे किचन नाइफ या पिज़्ज़ा कटर की सहायता से बीच से कट कर लेंगे। अब हम एक कढ़ाई में फुल फ्लेम पर तेल को अच्छे से गर्म करके फ्लेम को मीडियम कर लेंगे और ब्रेड की स्लाइसेस को बेसन के बैटर में अच्छे से कोट करके गर्म तेल में धीरे से छोड़ देंगे और करछी की सहायता से ब्रेड पकोड़े के ऊपर तेल डालकर चलाते हुए इन्हें कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेंगे। ब्रेड पकोड़े का कलर चेंज हो गया है और यह अच्छी तरह से फूल भी गया है। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। हमारे ब्रेड पकोड़े तैयार हैं। आइए अब इन्हें सर्व करते हैं। आपको यह वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस रेसिपी को आप भी ट्राई कीजिएगा। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तब तक चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरी अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thanks for watching video.